Hello friends, welcome to Exampur. साथियों, मैं कुलजीत आज फिर आपका स्वागत करता हूं। साथियों, क्षमा चाहता हूं थोड़ी देरी के लिए, वो थोड़ा मतलब स्टूडियो चेंज हो गए ना, तो एकदम से जब स्टूडियो चेंज करना पड़े किसी मजबूरी के कारण से, दूसरे स्टूडियो में कंप्यूटर चल नहीं रहा था, तो दूसरे स्टूडियो में आके एक बार थोड़ा मतलब क्लास सेट करने में दो तीन मिनट लग ही जाते हैं। क्षमा चाहता हूँ इस बात के लिए मैं, ठीक है। चलो, ये बस स्टूडियो मिसमैनेजमेंट मतलब दिक्कत समझ लेना। चलो आ गया हूँ, आ गया हूँ, don't worry. Surabhi साही रानी, मैं समझता हूँ तुम्हारे दर्द को, तुमसे ज़्यादा टेंशन मुझे है तुम्हें पढ़ाने की है, इतनी टेंशन ना लिया करो। अब तुम देखो कितनी क्लासेस चल रही है एग्जामपुर में, धड़ाधड़ हर कोर्स पे क्लास चल रही है। स्टूडियो बिजी हो जाते हैं भाई, कई बार कहीं भी, कई बार कहीं दिक्कत आ जाती है। तुम सोचो मशीनें तो हैं, टेक्निकल प्रॉब्लम कभी ना कभी तो आ ही जाती है ना। स्टूडियो एक्सचेंज होने की वजह से दिक्कत आ गई, सॉरी अगर किसी को बुरा लगा हो तो। हाँ, गुड आफ्टरनून आप सबको मेरी तरफ से गुड आफ्टरनून। चलो चलिए साथियों, चलिए साथियों, आपका SSC जीडी का पैरामिलिट्री बैच पाँच सौ निन्यानवे रुपये में लॉन्च किया गया है, जिसमें कि आपको जीडी ट्वेंटी लिखने पर बीस परसेंट का लेस भी दिया जाएगा। चलो चलते हैं हमारे आज के सबसे पहले प्रश्न के ऊपर, वो क्या आता है। चलो, lessons life taught me unknowingly autobiography किसकी है? ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है, जल्दी बताओ जरा। चलो, ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है कि लाइफ के लेसन्स मुझे अननोइंगली दिखाई दिए? चलो, ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है, जल्दी बताओ जरा। चलो, life lessons taught me unknowingly. साथियों एक बार सब लोग मिलकर क्लास को शेयर कर दो। चलो सभी लोग मिलकर एक बार क्लास को शेयर कर दो। इसका आंसर क्या आता है? अनुपम खेर। ठीक है, इसका आंसर क्या आता है? अनुपम खेर इसका आंसर आता है। चलो अगला प्रश्न क्या है? कंदरिया महादेव मंदिर का निर्माण किसके द्वारा किया गया? कंदरिया महादेव मंदिर का निर्माण किसके द्वारा किया गया? चांडेला के द्वारा, चोल के द्वारा, पल्लवी के द्वारा?
साथियों एक बार सब लोग मिलकर क्लास को शेयर कर दो। चलो, चंडेल, चोल, पल्लवी या होयसाला, बताओ कंदरिया महादेव मंदिर किसके द्वारा बनाया गया? चलो जल्दी बताओ जरा। चलो बिल्कुल सही बताना है, कंदरिया, कंदरिया महादेव टेम्पल। साथियों सब लोग मिलकर क्लास को शेयर करेंगे, प्लीज सुरभि शेयर करो, धन्यवाद। देखो इसका आंसर क्या आता है? चांडेल। क्या इसका आंसर आता है? चंडेल इसका आंसर आता है, ठीक है। क्या इसका आंसर आता है? चांडेलास के द्वारा इसे बनवाया गया था। किसके द्वारा इसे बनवाया गया था? चांडेलास के द्वारा इसे बनाया गया था, ठीक है। ये बात आप याद रखना। इसे एक और नाम से जाना जाता है the great god of cave, गुफाओं के महान देव मतलब भगवान, ठीक है। इस नाम से भी इसे चांदेलास को, मतलब ये जो कांदरिया मंदिर है इसे जाना जाता है। ये बात आप लोग याद रखनी है। चलो क्या बात है, ठीक है। चलो देखो इसका आंसर, समझे बात को, ये है कहां पर? ये कंदरिया महादेव मंदिर है कहां पर? एमपी में है, ठीक है, खजुराहो के आसपास है, ठीक है, कहां? उसके आसपास है। इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट, विश्व विरासत स्थलों की सूची में भी गिना जाता है, ठीक है। खजुराहो को, जो खजुराहो की ग्रुप ऑफ मॉन्यूमेंट्स है उसको गिना जाता है, ठीक है। ये जो चांडेलाज हैं, चांडेला की जो राजधानी है वो खजुराहो रही है, ठीक है। ये चांडेलाज की राजधानी है, ये क्या रही है? ये खजुराहो रही है। इस बारे में आप याद रखना। चलो ये काफी मतलब इंपॉर्टेंट चीज है। ये मतलब 1033 के आसपास बनाकर इसे कंप्लीट किया गया। चलो चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक यौगिक अचार में परीक्षक के रूप में प्रयोग किया जाता है? Calcium metabisulphate, sodium nitrite, sodium benzoate या कैल्शियम कार्बोनेट? जल्दी बताओ, निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक यौगिक अचार में प्रशिक्षक के रूप में प्रयोग किया जाता है? जल्दी बताओ। साथियों सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करो। चलो सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करेंगे। चलिए।
Sodium benzoate. क्या इसका आंसर बनता है? सोडियम बेंजोएट इसका आंसर बनता है। ठीक है, क्या इसका आंसर बनता है? सोडियम बेंजोएट इसका आंसर बनता है। ठीक है, ये बात आप लोगों ने याद रखनी है। सोडियम बेंजोएट का फॉर्मूला बता सकता है कोई? ठीक है, देखो C seven H five N A O two क्या है इसका? सोडियम बेंजोएट है। ठीक है, चलो। Who act as banker to the Indian government? Who act as banker to the Indian government? बताओ, भारतीय सरकार के बैंकर के रूप में कौन एक्ट करता है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, भारतीय रिजर्व बैंक, विश्व बैंक या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया? जल्दी बताओ, भारत सरकार के बैंकर के रूप में कौन कार्य करता है? जल्दी बताइए। चलिए, भारतीय सरकार के बैंकर के रूप में कौन कार्य करता है? ठीक है, चलो चलो देखो, हमारे पास बहुत सारे बैंक हैं, आईसीआईसीआई, एचडीएफसी जैसे प्राइवेट बैंक हैं, एसबीआई, पीएनबी जैसे सरकारी बैंक है। इन सभी बैंकों का बैंकर, मतलब कि बैंक क्या है, जो हमें पैसे देता है, पैसे लेते हैं, लेकिन इनको पैसा देना पैसा लेने का काम ये कहां से करते हैं? ये सारे आरबीआई से काम करते हैं। ठीक है, समझ लो कल को किसी बैंक को एकदम से 100 करोड़ की जरूरत पड़ गई, कहां जाएंगे? हमारे पास तो ना आएंगे, वो आरबीआई के पास जाएंगे। आरबीआई कहेगा लो भाई साहब क्या दिक्कत है, रेपो रेट की दर पे ले लो, चलो <laughs> ले लो, चलो चलो चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या है? भारतीय संविधान का कौन सा भाग मौलिक अधिकारों को सूचीबद्ध करता है? भारतीय संविधान का कौन सा भाग मौलिक अधिकारों को सूचीबद्ध करता है? भाग चौथा, पांचवा, तीसरा, दूसरा। भाग चौथा, पांचवा, तीसरा, दूसरा। जल्दी बताओ, भारतीय संविधान का कौन सा भाग मौलिक अधिकारों को सूचीबद्ध करता है? जल्दी बताइए। चलिए, मौलिक अधिकारों को सूचीबद्ध करता है। देखो इसका आंसर क्या आता है? संविधान का तीसरा भाग। ठीक है, देखो संविधान के तीसरे भाग में आर्टिकल नंबर 14 से लेकर आर्टिकल नंबर 32 तक, अनुच्छेद नंबर 14 से लेकर 32 तक हमारे संविधान में क्या है? अनुच्छेद हैं। ठीक है, ये बात आप याद रखना। चलो चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या आता है।
उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म संक्रांति किस दिन होती है? उत्तरी गोलार्ध में जो समर सोलिस्टाइस, ये ग्रीष्म क्रांति होती क्या है समझो, ये क्या है, बीच में सूर्य है, इसके इर्द गिर्द क्या घूम रही है, धरती है, ठीक है। अब धरती कुछ इस प्रकार से सीधी नहीं है, टेढ़ी है, ठीक है, इस प्रकार से। अब इसका उत्तरी गोलार्ध है, जब इसका उत्तरी गोलार्ध सूर्य की ओर झुका हुआ होगा तो उसमें क्या होगी, गर्मी होगी। जब इसका दक्षिणी गोलार्ध सूर्य की ओर होगा वहां गर्मी होगी। अगर उत्तरी गोलार्ध सूर्य की ओर है तो क्या है, ग्रीष्म संक्रांति, ठीक है। अगर दक्षिणी वाला है तो भाई साहब वही ठंडी वाली दूसरी, ठीक है। तो जल्दी बताइए इसके बारे में। समर सोलस्टाइस। साथियों सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करिए, चलिए जल्दी बताओ जरा। चलो देखो इसका आंसर क्या आता है, 21 जून, ठीक है। क्या इसका आंसर है, 21 जून इसका आंसर है, ठीक है। चलो चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या आता है। विटामिन, कौन से विटामिन का वैज्ञानिक नाम कोबालिन है? कौन से विटामिन का वैज्ञानिक नाम कोबालिन है, जल्दी बताओ। बी वन, सी, बी ट्वेल्व या ई, बताओ कौन से विटामिन का नाम कोबा कोबालामिन है, जल्दी बताओ जरा। कौन से विटामिन का नाम कोबालामिन है, जल्दी बताइए। इसका आंसर क्या आता है, बी ट्वेल्व इसका आंसर आता है, ठीक है। चलो निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल स्रोत युग्म सही सुमेलित है? निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल स्रोत युग्म सही सुमेलित है, जल्दी बताओ जरा। निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल स्रोत युग्म सही सुमेलित है? Formic acid tamarind, citric acid lemon, acetic acid ant sting या लैक्टिक एसिड विनेगर, जल्दी बताओ जरा। चलो क्या बात है, सभी लोग एक बार मिलकर क्लास को शेयर करो। चलो देखो इसका आंसर क्या बनता है, सिट्रिक एसिड इसका आंसर बनता है, ठीक है। क्या इसका आंसर बनता है, सिट्रिक एसिड इसका आंसर बनता है। चलिए अगला प्रश्न क्या है, समुद्री जल से नमक किस प्रक्रिया द्वारा प्राप्त किया जाता है? समुद्री जल से नमक किस प्रक्रिया द्वारा प्राप्त किया जाता है? सेडिमेंटेशन, गाल्वेनाइजेशन, इवेपोरेशन या सब्लिमेशन? जल्दी बताओ जरा, समुद्री प्रक्रिया से नमक किस प्रक्रिया द्वारा प्राप्त किया जाता है? बहुत अच्छे, बिल्कुल योगी शर्मा, बहुत अच्छे। चलो जल्दी बताओ जरा, किस प्रक्रिया द्वारा, किस प्रक्रिया द्वारा प्राप्त किया जाता है? चलो जल्दी बताओ जरा। क्या बात है, बहुत बढ़िया, वाह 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 जी वाह, बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बहुत बढ़िया। देखो इसका आंसर क्या बनता है? इवेपोरेशन। ठीक है, क्या इसका आंसर बनता है? इवेपोरेशन इसका आंसर बनता है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे, वो क्या आता है? मोठ की मस्जिद निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में बनाई गई? मोठ की मस्जिद निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में बनाई गई? जल्दी बताओ जरा, चलो जल्दी बताओ, मोठ की मस्जिद किसके शासनकाल में बनाई गई? मोहम्मद बिन तुगलक, सिकंदर लोदी, औरंगजेब, अलाउद्दीन खिलजी। जल्दी बताओ जरा, चलो किसके शासनकाल में बनाई गई? साथियों जितने भी लोग लाइव है एक बार लाइक कर देंगे और सब लोग मिलकर एक बार क्लास को शेयर कर देंगे। चलो इसका आंसर क्या बनता है? सिकंदर लोधी। क्या इसका आंसर है? सिकंदर लोधी इसका आंसर है। नई दिल्ली में यह मस्जिद बनाई गई है, सोलहवीं सदी में यह मस्जिद बनवाई गई। ठीक है, कौन सी सदी में यह मस्जिद बनवाई गई? सोलहवीं सदी में यह मस्जिद दिल्ली सल्तनत के काल में, लोधी वंश के काल में बनवाई गई है। इस्लामिक आर्किटेक्चर के चलते बनी है। ठीक है, कौन से? ठीक है, मियान बुहिया इसका क्या था? वास्तुकार था। मियान बुहिया कौन था इसका? वास्तुकार था। चलो चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या आता है। हरगोविंद खुराना को निम्नलिखित में से किसके क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? हरगोविंद खुराना को किस नो, नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया गया? जल्दी बताओ किस क्षेत्र में दिया। साथियों सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करेंगे। चलिए सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करेंगे। चलिए इसका आंसर क्या आता है? मेडिसिन इसका आंसर आता है, दवा। ठीक है, क्या इसका आंसर आता है? मेडिसिन, दवा इसका आंसर है। चलिए, भारत के संविधान द्वारा किस प्रकार की नागरिकता प्रदान की गई? भारत के संविधान द्वारा किस प्रकार की नागरिकता प्रदान की गई? जल्दी बताओ जरा। चलो, एकल नागरिकता, क्षेत्रीय नागरिकता, दोहरी नागरिकता या अस्थायी नागरिकता? जल्दी बताओ जरा। चलो, भारतीय हमारा देश का संविधान कौन सी नागरिकता की बात करता है? साथियों सभी लोग मिलकर एक बार क्लास को शेयर करेंगे। चलो सभी लोग मिलकर एक बार क्लास को शेयर कर देंगे। चलिए सभी लोग मिलकर शेयर करेंगे। चलिए बिल्कुल सही, सिंगल नागरिकता है। ये नागरिकता का सिद्धांत हमारा कहाँ वाला है? इंग्लैंड वाला है। कौन सा है? इंग्लैंड वाला संविधान ऐसा वाला है। अनुच्छेद नंबर पांचवें में नागरिकता की बात की जाती है संविधान के, और भाग पहले में आता है। कौन से भाग में आता है? भाग पहले में। चलो अगला प्रश्न क्या है? चारुपल्लम, चारुपल्लम झुकाव का गांव किस मंदिर के पास स्थित है? Charupallam village of incline is located near which temple? जल्दी बताओ। Charupallam the village of incline is located near which temple? जल्दी बताओ। जगन्नाथपुरी, तिरुपति टेम्पल, राज राजेश्वर टेम्पल या कोणार्क मंदिर? जल्दी बताओ जरा कहां पर है, जल्दी बताइए। चलिए।
साथियों जितने भी लोग लाइव हैं एक बार मिलकर लाइक करेंगे। चलिए जितने भी लोग लाइव हैं, जितने भी लोग लाइव हैं मिलकर लाइक कर देंगे। चलिए जल्दी जल्दी, इसका आंसर क्या है जल्दी बताओ। इसका आंसर बनता है राजा राजेश्वरा टेम्पल। ये राजा राजेश्वरा मंदिर, राजा राजेश्वरा मंदिर है कहां पर? ये राजा राजेश्वरा मंदिर असल में केरला में है। कौन से राज्य में है? केरला में। तो नो डाउट इसका मतलब जो वास्तुकला है वो द्राविडियन ही होगा। इसके वास्तुकार पता किसको कहा जाता है? राजा राजा प्रथम को। राजा राजा प्रथम मतलब चोल साम्राज्य का राजा राजा प्रथम। ये राजा प्रथम क्या ही नहीं था यार, ये तो भाई साहब वास्तुकार भी था, क्या ही नहीं था, सब कुछ था ये। चलो चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या आता है। The bare ground between plants is covered with a layer of organic matter like straw. It helps to retain soil moisture. Identify the process. जल्दी बताओ ये है क्या? पौधे के बीच खाली जमीन पुआल जैसे कार्बनिक पदार्थों की एक परत से ढकी होती है। यह मिट्टी की नमी बनाए रखने में मदद करती है। वह प्रक्रिया क्या कहलाती है? Contour building, soil mixing, mulching या कॉन्टोर प्लगिंग? जल्दी बताओ जरा, वह प्रक्रिया क्या कहलाती है, जल्दी बताओ। चलो सभी लोग बताएंगे। चलो साथियों सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करिए। चलिए सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करो। चलो देखो इसका आंसर क्या बनता है, मल्चिंग। ठीक है, मल्चिंग, पलवार। ये होता क्या है किसान हो भाई साहब, आप सबको पता है कि मिट्टी की सबसे ऊपरी परत को किसी भी चीज से ढक दो, जैसे कि घास या फिर जो मतलब बाद में कुछ फसल काटते हैं तो ऊपर उसके कुछ रह जाता है, ठीक है, या प्लास्टिक लगा दो या पत्थर लगा दो या स्टोन वगैरह लगा दो, ये सब चीजें, ठीक है, इसे हम क्या कहते हैं, मल्चिंग कहते हैं। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या आता है। खिलाफत कमेटी अली बंधुओं द्वारा खिलाफत समिति का गठन निम्नलिखित में से किया गया था कब? जल्दी बताओ। Khilafat committee was formed by Ali brothers. Khilafat committee was formed by Ali brothers. 1919, 1920, 1919, 1920 में लखनऊ में, कलकत्ता, मद्रास, बंबई। जल्दी बताओ जरा। चलो, खिलाफत कमेटी साथियों सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करिए। चलिए चलो सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करेंगे। चलो सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करिए। देखो पढ़ाना है, जो बंदे ने यहाँ पे खड़े होकर पढ़ाना है उसका हौसला बुलंद है, तुम लोगों का हौसला पता नहीं क्यों बुलंद नहीं है। उसका हौसला बुलंद है, तुम्हारा पता नहीं क्यों बुलंद नहीं है। जल्दी बताओ जरा। चलो बिल्कुल सही, 1919 बंबई। ठीक है, हम सब जानते हैं पहला विश्व युद्ध हुआ। पहले विश्व युद्ध में इंग्लैंड ने टर्की के खिलाफ खलीफत के साथ बहुत कुछ गलत किया, तो पूरे दुनिया के जो मुस्लिम समुदाय था वो हर्ट हुआ, भारत में मुस्लिम समुदाय हर्ट हुआ। और इसको हर्ट होने के बाद मुस्लिम समुदाय ने तय किया कि हाँ भाई साहब हम डिसीजन लेंगे। ठीक है, चलो भारतीय संवैधानिक एक भारतीय संविधान का या फिर संविधिक कह लो आयोग बना था 1928 में, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? जल्दी बताओ। 1928 में भारत के संविधान के लिए एक आयोग बना था, कमीशन बना था, उसकी अध्यक्षता किसने की थी ये बताओ। चलो किसने की थी इसकी अध्यक्षता, जल्दी बताइए। चलिए साथियों सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करिए। चलिए सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करो। चलो क्या इसका आंसर बनता है? साइमन कमीशन इसका आंसर बनता है। ठीक है, क्या इसका आंसर बनता है? साइमन कमीशन इसका आंसर बनता है। ठीक है, चलो ये बात क्लियर हो गई कि साइमन कमीशन इसका आंसर बनता है। साइमन कमीशन का गठन 1928 में हुआ। साइमन कमीशन के विरोध में गो बैक साइमन कमीशन के नारे लगे। साइमन कमीशन का विरोध किया क्यों गया था भाई साहब? क्यों साइमन कमीशन का विरोध हुआ था? साइमन कमीशन असल में सभी के सभी अंग्रेज थे और भारतीयों को गुस्सा आया कि ये अंग्रेज कौन होते हैं ये तय करने वाले कि हम शासन कर सकते हैं कि नहीं। इसी बात का प्रोटेस्ट था।
इसके जवाब में इंडियन नेशनल कांग्रेस में नेहरू, मतलब सॉरी, मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में, मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक कमेटी बनी। क्या बनी? एक कमेटी बनी। उसने फिर नेहरू रिपोर्ट भी पेश की। वही नेहरू रिपोर्ट ने आगे जाकर क्या किया? वही नेहरू रिपोर्ट आगे जाकर निकल कर आई ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के नाम से। चलिए, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के लाभार्थी कौन थे? प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के जो लाभार्थी कौन है, जल्दी बताओ जरा, क्या बेनिफिशियरी कौन है? संगठित क्षेत्र में कार्यरत विधवाएं, ग्रेड डी सरकारी कर्मचारी, असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोग या संगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोग? जल्दी बताओ जरा, चलो जल्दी जल्दी बताइए इसका आंसर। चलो जल्दी बताओ जरा, चलो देखो इसका आंसर क्या बनता है। चलो जल्दी बताओ, पहले आप लोग बताओ फिर मैं बताता हूं कि इसका आंसर क्या है। चलो देखो सी इसका आंसर बनता है, ठीक है। क्या इसका आंसर बनता है? सी। असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले जो लोग हैं, अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर। अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर कौन सा सेक्टर होता है? अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर असल में कौन सा सेक्टर होता है? अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर होता है जहां पर लोग काम करते हैं। कौन से लोग काम करते हैं? जैसे कि फैक्ट्री बनी, फैक्ट्री रजिस्टर नहीं है कंपनी, होता ना कि बड़े बड़े शहरों में छोटे छोटे कमरों में फैक्ट्रियां बनती हैं लेकिन रजिस्टर नहीं होती हैं, ठीक है। चलो, ये 18 साल से इसके लिए आवेदन दिया जा सकता है। इसमें हर महीने 55 रुपए जमा करवाने होंगे 60 साल की उम्र तक, ठीक है। और 60 साल की उम्र से आपको 3000 प्रति माह मिलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। यह योजना 2019 में लॉन्च की गई थी। चलो चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या है? Hind Swaraj was written by, Hind Swaraj किसके द्वारा लिखी गई? जल्दी बताओ जरा। चलो, हिंद स्वराज किसके द्वारा लिखी गई, जल्दी बताओ। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल या मोहनदास करमचंद गांधी? जल्दी बताओ, हिंद स्वराज किसके द्वारा लिखी गई? चलिए जल्दी बताइए।
हिंद स्वराज किसके द्वारा लिखी गई? जल्दी बताओ। चलो साथियों, सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करो। चलो, हिंद स्वराज मोहनदास करमचंद गांधी। क्या इसका आंसर बनता है? मोहनदास करमचंद गांधी। भाई साहब गांधी जी ने लिखी है पुस्तक, ठीक है, मोहनदास करमचंद गांधी। अगला प्रश्न क्या आता है आपके सामने, जल्दी देखो जरा उसका आंसर। चलो, मोहनदास करमचंद गांधी ने हिंद स्वराज या इंडियन होम रूल, हिंद स्वराज या इंडियन होम रूल नाम की पुस्तक लिखी। 1909 में यह पब्लिश हुई और इसकी मूल भाषा गुजराती थी। चलो, निम्नलिखित में से किस स्थान पर रेशम वस्त्र उद्योग मौजूद नहीं है? निम्नलिखित में से किस स्थान पर, निम्नलिखित में से किस स्थान पर रेशम वस्त्र उद्योग मौजूद नहीं है? बारामुल्ला, मैसूर, मिर्जापुर या बेलागांव? बारामुल्ला, मैसूर, मिर्जापुर या बेलागांव? जल्दी बताओ जरा। चलो सभी लोग जल्दी जल्दी इसका आंसर बताएंगे। चलिए, इसका आंसर क्या आता है? मिर्जापुर इसका आंसर है, ठीक है। चलो चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या है? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारत में समान नागरिक संहिता की स्थापना का प्रावधान है? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारत में समान नागरिक संहिता की स्थापना का प्रावधान है? आर्टिकल 41, आर्टिकल 42, आर्टिकल 44 या आर्टिकल 43? जल्दी बताओ जरा। चलो जल्दी जल्दी बताओ, इसका आंसर क्या बनता है? आर्टिकल 44, ठीक है। क्या इसका आंसर बनता है? आर्टिकल 44। चलो, पनडुब्बियों में समुद्र तल से ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए, पनडुब्बियों में, पनडुब्बियों में समुद्र तल से ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण प्रयोग किया जाता है? ओडोमीटर, पायरिएलोमीटर, हाइप्सोमीटर या पेरिस्कोप? जल्दी बताओ जरा। चलो, इसका आंसर क्या बनता है? पेरिस्कोप, ठीक है। क्या इसका आंसर है? पेरिस्कोप इसका आंसर बनता है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या है? निम्नलिखित में से किसने 1975 में पहले क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी की? निम्नलिखित में से किसने 1975 में पहले क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी की? जल्दी बताओ जरा। पहला क्रिकेट विश्व कप, पहला फर्स्ट वर्ल्ड कप इन 1975, जल्दी बताओ जरा। चलो, चलो जल्दी जल्दी बताइए जरा। चलिए, First world cup cricket in 1975। साथियों सभी लोग मिलकर एक बार क्लास को शेयर करो। चलो सभी लोग मिलकर एक बार क्लास को शेयर करो। चलो देखो इसका आंसर क्या बनता है, इंग्लैंड इसका आंसर बनता है, ठीक है। ये जीता किसने था? वेस्ट इंडीज ने ये जीता था, ठीक है। किसने जीता था? वेस्ट इंडीज ने ये जीता था। चलो अगला प्रश्न क्या आता है, निम्नलिखित में से किस एक को मापने के लिए बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है? निम्नलिखित में से किस एक को मापने के लिए बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है? जल्दी बताओ। करंट को, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को, ह्यूमिडिटी को या एल्टीट्यूड को? जल्दी बताओ। निम्नलिखित में से किस एक को मापने के लिए बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है? करंट, वायुदाब, नमी या ऊंचाई? बैरोमीटर का प्रयोग दसो, बताओ जरा। चलो जल्दी जल्दी बताइए। चलिए देखो एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मापने के लिए। चलो चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या आता है। रेपो दर तय करने और मुद्रास्फीति को मापने के लिए, रेपो दर तय करने और मुद्रास्फीति को मापने के लिए आरबीआई द्वारा किस सूचकांक का उपयोग किया जाता है? जल्दी बताओ जरा। देखो आरबीआई किसी एक सूचकांक का प्रयोग करता है। क्या करता है? आरबीआई किसी एक सूचकांक का प्रयोग करता है। जल्दी बताओ जरा। CPI rural, CPI combined, IIP मतलब इंडस्ट्रियल, इंडस इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, जल्दी बताओ, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन या होलसेल प्राइस इंडेक्स। जल्दी बताओ किसके माध्यम से ये महँगाई तय करता है? देखो महँगाई तय करता है। जल्दी बताओ जरा। चलो कितनी महँगाई है? देखो इसी के माध्यम से तो एक फायदा होता है। क्या फायदा होता है? ये दरें तय की जाती हैं। तो इसका आंसर क्या बनता है? डब्ल्यूपीआई, ठीक है। क्या इसका आंसर बनता है? डब्ल्यूपीआई इसका आंसर बनता है। चलो रेशम किस प्रकार के जीव से प्राप्त होता है? जल्दी बताओ। रेशम किस प्रकार के जीव से प्राप्त होता है? जल्दी बताइए। चलिए रेशम किस प्रकार के जीव से प्राप्त होता है ये बताएँगे। चलिए मोथ नाम का जो कीड़ा होता है ना, चलो, सरकार द्वारा कितनी अनिवार्य फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा की जाती है? जल्दी बताओ जरा। चलो, सरकार द्वारा कितनी अनिवार्य फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा की जाती है? बताओ जरा। एमएसपी कितनी फसलों के लिए डिक्लेयर होता है? 22 फसलों के लिए, 42, 32 या 12? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी बताइए। देखो एमएसपी डिक्लेयर करना बहुत पुरानी प्रैक्टिस है, जल्दी बताओ। Minimum support price, minimum support price, जल्दी बताओ जरा क्या इसका आंसर बनता है? इसका आंसर बताओ। चलो, कितनी फसलें हैं? इसका आंसर क्या बनता है? 22 इसका आंसर बनता है, ठीक है। Commission for agriculture cost and price 2008 में गठन हुआ। Commission for agriculture cost and price 2008 में गठन हुआ और उसके द्वारा ये चीज की जाती है, ठीक है। अब इसकी कैटेगरी को 22 से बढ़ाकर 23 कर दिया गया है और साल में दो बार इसके ऊपर ये निर्णय लिए जाते हैं, ठीक है, एमएसपी को लेकर। एमएसपी खास तौर पर किसानों को फायदा दिलवाने के लिए किया गया था। चलिए, निम्नलिखित में से कौन भारत में एक प्रमुख बेसिन नहीं है? निम्नलिखित में से कौन भारत में एक प्रमुख बेसिन नहीं है? बताओ। Luni basin, Krishna basin, Sindhu basin या गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन? जल्दी बताओ। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में एक प्रमुख बेसिन नहीं है? जल्दी बताओ। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत में प्रमुख बेसिन नहीं है? साथियों सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करिए। चलिए, मतलब दो सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करिए। देखो जो ये commission for agriculture cost and price है ना, 2008 में इसको तय किया गया, गठन किया जाएगा, 2009 में इसका प्रॉपर गठन हो गया था, ठीक है, याद रखना इस बात को। चलो, निम्नलिखित में से देखो बेसिन का मतलब समझते ही होगे आप, एक बार कमेंट करके बताइए कि आप समझते हैं कि बेसिन का मतलब क्या है क्या नहीं है। एक बार सब लोग कमेंट करके बताइए कि आप समझते हैं कि बेसिन का मतलब क्या है या क्या नहीं है, जल्दी जल्दी बताइए। चलिए, हाँ आ गया ना क्वेश्चन कि बेसिन का मतलब क्या है। वाह जी वाह। देखो मैं समझाता हूं बेसिन का मतलब क्या है। सबसे पहले इसका आंसर समझ लो क्या है, लूनी नदी, ठीक है। बेसिन क्या होता है, यहां पर उत्तराखंड है ना, यहां से एक नदी निकलती है जिसे हम क्या कहते हैं, गंगा नदी, ठीक है। और यहां से एक नदी बहती है तिब्बत से, जो अरुणाचल प्रदेश से टकराकर आकर मुड़ती है और गंगा में आकर मिल, गंगा और ये आपस में मिलती हैं, आगे जाकर फिर बांग्लादेश में गिरती हैं। अब देखो ये नदी गंगा यहाँ से शुरू हुई, ब्रह्मपुत्र यहाँ से, ये बात दिमाग में बैठ गई ना। अब इसकी बहुत सारी सहायक नदियां भी हैं, बहुत सारी सहायक नदियां हैं इसकी, बहुत सारी है ना सहायक नदियां। गंगा नदी और इन सब की बहुत सारी सहायक नदियां, ठीक है, गंगा नदी और इन सब की बहुत सारी सहायक नदियां जितने भी क्षेत्र को कवर करती है ना, भूमि के जितने भी क्षेत्र को कवर करती है वो क्या होता है, बेसिन होता है। सिंपल सी बात है, बेसिन, समझे। अगर समझ लो एक पार्क ले लो, एक पार्क, एक छोटा सा पार्क एग्जांपल के तौर पे, किसी पार्क में चार पांच जगह पर ना आप पानी की टूटियां लगा दो, वहां से जितने भी पार्क का अगर इतना बड़ा भाग है, ठीक है, और टूटी यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे इतने इतने भाग में लगी है, तो इतने इतने भाग में पानी कवर हो रहा है, तो ये सारा बेसिन हो जाएगा। जितना एरिया नदियां कवर करती है ना, भूभाग, ये नहीं है कि एक नदी यहाँ है तो नदी वाले एरिया को ही हम कह देंगे ये भूभाग है, नहीं, उसके आसपास का एरिया भी तो कवर किया जाएगा ना, कितने एरिया में वो कवर करती है, तो वो उसका बेसिन होता है, याद रखना। चलो, सबसे बड़ा बेसिन गंगा ब्रह्मपुत्रा का बेसिन है, उसके बाद प्रायद्वीपीय भारत में सबसे बड़ा बेसिन गोदावरी नदी का है। चलिए अगला प्रश्न क्या है, ओए जून 2019 तक महाराष्ट्र के राज्यपाल कौन है? जून 2019 तक महाराष्ट्र के राज्यपाल कौन है, जल्दी बताओ जरा। साथियों सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करो, चलो पुश करो, सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करिए। चलिए सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करेंगे। देखो इसका आंसर क्या बनता है, चेन्नामेनी, ठीक है, सॉरी सी इसका आंसर है चेन्नामेनी। चलो चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या आता है।
किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने संविधान में दल बदल विरोधी प्रावधानों की शुरुआत की? किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने संविधान में दल बदल विरोधी प्रावधानों की शुरुआत की? जल्दी बताओ। संविधान संशोधन अधिनियम, संविधान संशोधन अधिनियम, अरे यहाँ पे संविधान संशोधन दल बदल जैसे नंबर लिखा ही नहीं हुआ, मेरे को लगता है गड़बड़ होगी कोई। कोई नहीं, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। एक पुस्तक है an inquiry into the nature, an inquiry into the nature, वो पुस्तक किसने लिखी है? जल्दी बताओ जरा। एक इंक्वायरी इनटू the nature वो पुस्तक किसने लिखी है? जल्दी बताओ। चलो इसका क्या आंसर बनता है? डी इसका आंसर बनता है, एडम स्मिथ। ठीक है, एडम स्मिथ एक अर्थशास्त्री थे, इन्होंने अर्थशास्त्र के ऊपर भी काफी पुस्तकें लिखी हैं। चलो, the movie Pather Panchali is directed by, movie Pather Panchali किसके द्वारा डायरेक्टेड की जाती है? मूवी पथेर पंचाली किसके द्वारा डायरेक्टेड की जाती है? जल्दी बताओ। सौमित्रा चटर्जी, राज कपूर, सत्यजीत रे या दादा साहेब फाल्के? जल्दी बताओ जरा, चलो जल्दी बताओ। सत्यजीत रे, ठीक है, क्या इसका आंसर है? सत्यजीत रे इसका आंसर है। चलो अगला प्रश्न क्या है? Minhaj e Siraj, Minhaj e Siraj a chronicler use the term Hindustan to represent the area of, बताओ। मिनहाज ए सिराज में, मिनहाज ए सिराज एक इतिहासकार हैं, ठीक है, क्या है मिनहाज ए सिराज, क्या है? एक इतिहासकार हैं। उन्होंने एक पुस्तक में हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया, लेकिन हिंदुस्तान उन्होंने कितने क्षेत्र को बताया, ये प्रश्न है। हिंदुस्तान उन्होंने कितने क्षेत्र को बताया, जल्दी बताओ। चलो हिंदुस्तान उन्होंने कितने क्षेत्र को बताया, जल्दी बताओ। इसका क्या आंसर बनता है? बी इसका आंसर बनता है, ठीक है, पंजाब, हरियाणा, यमुना के बीच। चलिए, टेनिस का रोलैंड गैरो गैरोस ग्रैंड स्लैम कहां आयोजित किया गया? जल्दी बताओ। Where is the Roland Garros grand slam tennis कहां पर हुआ? जल्दी बताओ। Brussels, Paris, London, Zurich. Brussels, Paris, London, Zurich, जल्दी बताओ जरा। चलो, टेनिस का Roland Garros grand slam of tennis कहां पर हुआ? इसका क्या आंसर बनता है? पेरिस इसका आंसर बनता है, ठीक है, क्या इसका आंसर बनता है? पेरिस।
भारतीय संविधान के वित्तीय आपातकालीन प्रावधानों को कहां से उधार लिया गया है? भारतीय संविधान के वित्तीय आपातकाल प्रावधानों को कहां से उधार लिया गया है? वित्तीय संविधान के देखो तीन आपातकाल है संविधान के अंदर, आर्टिकल नंबर तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन या तीन सौ साठ, ये तीन आपातकाल हैं। एक राज्य के स्तर पर होता है या देश के कुछ भागों के स्तर पर होता है। एक देश के स्तर पर अगर बाहर से युद्ध छिड़ जाए, और एक कहां से होता है वित्तीय आपातकाल, मतलब कि अगर पैसे का संकट आ जाए तो। साथियों सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करो, चलो सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करो। ये जो वित्तीय वाला है ये कहां से लिया गया है, जल्दी बताओ। ये वित्तीय वाला प्रावधान कौन से देश के संविधान से लिया गया है? वित्तीय वाला प्रावधान कौन से देश के संविधान से लिया गया है, जल्दी बताओ। चलो इसका आंसर क्या बनता है? जर्मनी के संविधान से हमने आपातकाल के प्रावधान लिए हैं। चलो अगला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से किस राज्य में भगवान महावीर का जन्म हुआ? निम्नलिखित में से किस राज्य में भगवान महावीर का जन्म हुआ, जल्दी बताओ। चलो भगवान महावीर महाराष्ट्र, कर्नाटका, बिहार या गुजरात? लॉर्ड महावीर, जल्दी बताओ कि लॉर्ड महावीर का जन्म कहां पर हुआ? इसका आंसर क्या आता है? बिहार इसका आंसर आता है, ठीक है। क्या इसका आंसर है? बिहार, ठीक है। ये एक अमीर जैन परिवार में इनका जन्म हुआ, ठीक है। इनका जन्म एक अमीर जैन परिवार में हुआ था, ठीक है। ये बौद्ध धर्म के चौबीसवें तीर्थंकार थे, ठीक है। तेईसवें तीर्थंकार जैन धर्म के पार्श्वनाथ, उन्होंने ये इनको दिया था क्या अपनी मतलब उनके बाद चौबीसवें और आखिरी तीर्थंकार बने। इनकी माताजी का नाम त्रिशला और पिताजी का नाम सिद्धार्थ था। ये एक क्षत्रिय वंश से थे। जो इनको महाज्ञान की प्राप्ति हुई उसे हम क्या कहते हैं? केवल्य ज्ञान। उसे हम क्या कहते हैं? केवल्य ज्ञान कहकर बुलाते हैं, ठीक है। चलो चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या आता है। नथुला और जीपला दर्रे किस पर्वतीय श्रृंखला में हैं? नथुला और जीपला दर्रा कौन से पर्वतीय श्रृंखला में आते हैं बताओ? सह्याद्री, हिमालय, अरावली, विंध्या, जल्दी बताओ जरा। चलो नथुला और जीपला दर्रा किस पर्वतीय श्रृंखला में आते हैं, जल्दी बताइए। चलिए।
इसका आंसर क्या बनता है? हिमालय इसका आंसर बनता है, ठीक है। क्या इसका आंसर बनता है? हिमालय, ठीक है। नथुला और जीपला दर्रा, ये तो मतलब यही आपके जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश वाले इलाके में ही आ जाते हैं, ठीक है। ये पहाड़ श्रृंखलाएं कहाँ पर है सारी जो लिखी गई हैं? देखो देखो, अरे यार देखो, यहाँ पर अरावली पर्वत श्रृंखला है, ठीक है, यहाँ पर विंध्या पर्वत श्रृंखला है, यहाँ पर सह्याद्री की पर्वत श्रृंखला है और सबसे ऊपर जो मेन है हिमालय है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये सारी पर्वत श्रृंखलाओं का सांचा भारत के इलाके में कवर होता है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन कोरल द्वीप है? निम्नलिखित में से कौन कोरल द्वीप है? जल्दी बताओ जरा, निम्नलिखित में से कौन सा कोरल द्वीप है? जल्दी बताइए। लक्षद्वीप, व्हीलर आइलैंड, अंडमान निकोबार और श्रीलंका। लक्षद्वीप, व्हीलर द्वीप, अंडमान निकोबार और श्रीलंका, जल्दी बताओ। निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप एक कोरल द्वीप है? जल्दी बताओ। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप एक कोरल द्वीप है? चलिए, इसका आंसर क्या बनता है? लक्षद्वीप, ठीक है, लक्षद्वीप एक कोरल द्वीप है। यहां पर आता है लक्षद्वीप आइलैंड, ठीक है। ये कोरल से बना हुआ बहुत सारे द्वीपों का असल में क्या है? समूह है। चलो, मानव में जन्म किस प्रकार के निषेचन द्वारा होता है? मानव में जनन जनन किस प्रकार के निषेचन के द्वारा होता है? आंतरिक निषेचन, इन विट्रो निषेचन, बाहरी निषेचन या पूर्व विट्रो निषेचन? जल्दी बताओ जरा। चलो, किस प्रकार के निषेचन की वजह से होता है? साथियों क्या हो गया, आप लोग क्लास वगैरह शेयर क्यों नहीं कर रहे हो? हैं, दिक्कत क्या आ रही है? कतई बर्बाद कर देने का मूड है, डुबा देने का मूड है, हैं? वाह बेटे वाह, हैं, क्या मूड क्या है बताओगे जरा? क्लास को शेयर क्यों नहीं कर रहे हो?
इसका आंसर क्या बनता है? आंतरिक निषेचन, ठीक है। क्या इसका आंसर बनता है? आंतरिक निषेचन। चलो, चोल राजवंश के तहत किसानों की बस्तियों को, चोल राजवंश के तहत किसानों की बस्तियों को निम्नलिखित में से किसके रूप में जाना जाता है? तमिलनाडु, मुवेदावेलन, उर या तालुका? जल्दी बताओ जरा। Settlement of peasant under under Chola dynasty, Chola dynasty was known as, जल्दी बताओ जरा। इसका आंसर क्या आता है? उर इसका आंसर आता है, ठीक है। क्या इसका आंसर आता है? उर इसका आंसर आता है। चलो, निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक मात्रा एसआई इकाई युग्म सही सुमेलित है? निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक मात्रा एसआई इकाई युग्म सही सुमेलित है? जल्दी बताओ जरा। चलो, इसका आंसर क्या आता है? फोर्स न्यूटन, ठीक है। क्या इसका आंसर आता है? Force Newton. चलो चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या आता है? भारत में सविनय अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व, भारत में सविनय अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? भारत में सविनय अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? जल्दी बताओ। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को हम और भी क्या नाम से जानते हैं? नमक सत्याग्रह के नाम से जानते हैं, ठीक है। किस नाम से जानते हैं? नमक सत्याग्रह के नाम से। 1930 को शुरू हुआ, 12 मार्च से 6 अप्रैल तक चला। William Wedderburn, Mahatma Gandhi, Annie Besant, Bal Gangadhar Tilak और चेल्म्सफोर्ड। जल्दी बताओ साथियों, सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करेंगे। आप एक बात को नोटिस करो महात्मा गांधी जी के पैटर्न के आधार पे, मैं थोड़ा सा समझाता हूं, समझो, थोड़ा सा समझ लो। <laughs> देखो क्या होता है, महात्मा गांधी जी भारत आते हैं 1916, मतलब 1916 और 18 में छोटे छोटे चंपारण और खेड़ा खुड़ा वाले ये अभियान करते हैं। देश के स्तर पर उनको मौका मिलता है असहयोग आंदोलन के चलते, तब खिलाफत मूवमेंट भी चल रही थी, लेकिन तब चौरी चौरा का पंगा हो गया, चौरी चौरा की प्रॉब्लम हो गई। चौरी चौरा के पंगे और प्रॉब्लम के चलते क्या हुआ? चौरी चौरा के पंगे और प्रॉब्लम के चलते क्या हुआ? अब उनको ठप करना पड़ा। फिर दूसरा बड़ा आंदोलन चलाना, वो भी देश के स्तर पर। लोग तो नाराज थे गांधी जी से कि आपने इतना बड़ा काम, गलत काम कर दिया। तो गांधी जी ने कुछ समय बाद मेहनत करते रहे करते रहे, 1922 में उसको ठप किया, 8 साल बाद 1930 में इसको चलाया, 1931-32 में जाके ये भी बंद हो गया।
गांधी इरविन समझौता हुआ, बातें फिर भी नहीं रुकी। फिर चला क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन। तीन बड़े आंदोलनों में भाई साहब बुरा हाल करके रख दिया अंग्रेजों का। ठीक है, चलो समझ गए, और कुछ लोग भाग भी गए। तो इसका आंसर क्या बनता है? गांधी जी। चलो चलो चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या है? निम्नलिखित में से कौन एक धातु है? निम्नलिखित में से कौन एक धातु है? जल्दी बताओ जरा। चलो, गंधक, आयोडीन, लोहा या कार्बन? निम्नलिखित में से कौन सी एक धातु है? जल्दी बताओ। चलो, आर के क्या हो गया? आर के क्या हो गया? आर के क्या? वाह बेटे वाह, हो गया क्या है? वाह बेटे वाह। इसका आंसर क्या है? आयरन, लोहा। ठीक है, इसका आंसर क्या है? आयरन, लोहा। चलो, अर्थव्यवस्था में जिस स्थिति में बेरोजगार व्याप्त हैं, अर्थव्यवस्था में जिस स्थिति में बेरोजगार व्याप्त हैं उसे निम्नलिखित में से किसके रूप में जाना जाता है? गैलोपिंग मतलब सरपट मुद्रा स्फीति, मुद्रा स्फीति, जंतीय मंदी, अति मुद्रा स्फीति या व्यक्तिगत ऋण। जल्दी बताओ जरा, या फिर व्यक्तिगत ऋण, जल्दी बताइए किस नाम से जाना जाता है। देखो इसका आंसर क्या आता है? स्टैगफ्लेशन। ठीक है, क्या इसका आंसर आता है? मुद्रा स्फीति मंदी इसका आंसर आता है। चलो, अमरावती स्तूप भारत के किस राज्य में है? अमरावती स्तूपा भारत के किस राज्य में है? जल्दी बताओ जरा। चलो, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश या महाराष्ट्र? जल्दी बताओ, अमरावती स्तूपा भारत के किस राज्य में है? जल्दी बताइए। चलिए चलो जल्दी बताओ। चलो, अमरावती स्तूपा। साथियों सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर करिए। चलिए सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर कर दो। चलो देखो ये कहां पर है? आंध्र प्रदेश में है अमरावती स्तूपा। ठीक है, कहां पर है? आंध्र प्रदेश में है।
किसी देश के विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा देश सकल राष्ट्रीय खुशी से जुड़ा है? कौन सा देश सकल राष्ट्रीय खुशी से जुड़ा है? जल्दी बताओ। भूटान, बेल्जियम, बांग्लादेश, इंडोनेशिया। किसी देश के विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा देश सकल राष्ट्रीय खुशी से जुड़ा है? Bhutan, Belgium, Bangladesh, Indonesia. Bhutan, Belgium, Bangladesh या इंडोनेशिया? जल्दी बताओ जरा। चलो, इसका आंसर क्या आता है? भूटान इसका आंसर बनता है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या है? केंद्र सरकार की ओर से केंद्रीय एजेंसी नोट जारी करती है। बताओ जरा, केंद्र सरकार की तरफ से कौन सी केंद्रीय एजेंसी नोट जारी करती है? जल्दी बताओ। आरबीआई, सेबी, आरआईडीए या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया? जल्दी बताओ जरा। चलो देखो इसका आंसर क्या आता है? Reserve bank of India. क्या इसका आंसर आता है? Reserve bank of India. चलो, भारत में खाद्यान्न का बफर स्टॉक कौन रखता है? भारत में खाद्यान्न का बफर स्टॉक कौन रखता है? जल्दी बताओ। NAFED, FICCI, ministry of agriculture या एफसीआई? जल्दी बताओ। भारत में खाद्यान्न का बफर स्टॉक कौन रखता है? जल्दी बताओ। चलो, भारत में खाद्यान्न का बफर स्टॉक कौन रखता है? जल्दी बताइए। आरबीआई बैंक के पापा। <laughs> वाह जी वाह। चलो देखो, बफर स्टॉक पता कौन रखता है? बफर स्टॉक होता क्या है, किसी को पता है? समझो, अब हमारे देश में कितनी सारी खेतों मतलब कितनी सारी फसलों की पैदावार की जाती है, ठीक है। हमारे देश में फसलों की कितनी सारी पैदावार की जाती है। अब वो पैदावार सारी तो नहीं खाते, कुछ स्टोर करके रखनी पड़ती है आने वाले समय के लिए, उसे हम कहते हैं बफर स्टॉक। होता ना, घर पे हम कहते हैं यार कोई नहीं, एक किलो चावल एक्स्ट्रा ले आना, घर पे पड़े रहेंगे, बाद में खा लेंगे। बफर स्टॉक वो फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया रखती है, ठीक है। चलिए, चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर। तुक्के पे तुक्का खूब चलता है तुम लोगों का। निम्नलिखित में से कौन सांस्कृतिक महाभारत से जुड़ा है? निम्नलिखित में से कौन सांस्कृतिक महाभारत से जुड़ा है? जल्दी बताओ। गीता गोविंदा, युद्ध कन्नड़ा, शांति पर्व या कथा सरित सागर? जल्दी बताओ। कथा सरित सागर, जल्दी बताओ जरा कौन जुड़ा है इससे। और सब लोग मिलकर क्लास को भी शेयर कर दो। चलो, food corporation of India, FCI की फुल फॉर्म क्या है? Food corporation of India, जल्दी बताओ जरा। चलो, इसका आंसर क्या बनता है? शांति पर्व। ठीक है, क्या इसका आंसर बनता है? शांति पर्व इसका आंसर बनता है। Anthrax is caused by, anthrax किसके कारण होता है? एंथ्राक्स किसके कारण होता है? जल्दी बताओ जरा। चलो, एंथ्राक्स किसके कारण होता है? जल्दी बताओ। इसका आंसर क्या आता है? बी, जीवाणु बैक्टीरिया। ठीक है, बी जीवाणु बैक्टीरिया। चलो, हाइपोथैलेमस मानव शरीर के किस अंग का हिस्सा है? हाइपोथैलेमस मानव शरीर के किस अंग का हिस्सा है? जल्दी बताओ जरा। चलो, हाइपोथैलेमस मानव शरीर के किस अंग का हिस्सा है? दिमाग, दिल, स्पाइनल कॉर्ड या लिवर? जल्दी बताओ जरा। चलो, मानव शरीर हाइप।
अब आ गई होगी वॉइस, पक्का आ गई होगी। पूर्ण स्वराज की मांग कब निकल कर आई? पूर्ण स्वराज की मांग कब निकल कर आई, जल्दी बताओ जरा। चलो पूर्ण, वाह क्या बात है, पूर्ण स्वराज की मांग कब निकल कर आई, जल्दी बताओ। देखो लाहौर सेशन में निकल कर आई। 1929 में एक रेजोल्यूशन पास किया गया पूर्ण स्वराज का, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से किस भारतीयों को नोबेल पुरस्कार नहीं मिला? निम्नलिखित में से किस भारतीयों को नोबेल पुरस्कार नहीं मिला, जल्दी बताओ। निम्नलिखित में से कौन से भारतीयों को नोबेल पुरस्कार नहीं मिला? मदर टेरेसा, कैलाश सत्यार्थी, अमर्त्य सेन या डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम? जल्दी बताओ, निम्नलिखित में से किस भारतीय को नोबेल पुरस्कार नहीं मिला, जल्दी बताओ जरा। चलो, कैलाश सत्यार्थी को तो मिला है, मदर टेरेसा को भी मिला है, बचे दो, जल्दी बताओ। चलो साथियों दो मिनट के लिए आवाज क्या गई, तुम लोग तो आउट ही हो गए यार, भाग ही गए बहुत सारे लोग तो। क्लास को शेयर करो यार, ऐसा मतलब ये बात तो गड़बड़ है। चलो इसका आंसर क्या बनता है? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। ठीक है, एपीजे अब्दुल कलाम हमारे देश के राष्ट्रपति रहे हैं, मिसाइल मैन रहे हैं। चलो इनका प्रश्न क्या आता है? त्र्यंबकेश्वर निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल है? त्र्यंबकेश्वर निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल है? जल्दी बताओ। गोदावरी, कावेरी, कृष्णा, महानदी। गोदावरी, कावेरी, कृष्णा या महानदी किसका है? जल्दी बताइए। चलिए देखो, यहां से गोदावरी नदी निकलती है, 1400 से ज्यादा किलोमीटर लंबी है। त्र्यंबकेश्वर पश्चिमी घाट की एक जगह है, पश्चिमी घाट की एक जगह है जिसे हम कहते हैं त्र्यंबकेश्वर। त्र्यंबकेश्वर, ठीक है, गोदावरी नदी। चलो अगला प्रश्न क्या आता है? My life my mission is an autobiography of. My life my mission किसकी ऑटोबायोग्राफी है? जल्दी बताओ जरा। चलो, बाबा रामदेव, गुरु राम रहीम, रतन टाटा या महात्मा गांधी? जल्दी बताओ जरा किसकी ये ऑटोबायोग्राफी है, माय लाइफ my mission. जल्दी बताओ जरा। चलो इसका आंसर क्या आता है? बाबा रामदेव। भारत में लोकसभा के चुनाव कौन आयोजित करता है? भारत में लोकसभा के चुनाव कौन आयोजित करता है? जल्दी बताओ। लोकसभा देश की संसद है, लोकसभा देश की क्या है? संसद है। जल्दी बताओ, भारत में लोकसभा के चुनाव कौन आयोजित करता है? जल्दी बताओ। चलो, करता है लोकसभा के चुनाव। इसका आंसर क्या बनता है? चुनाव आयोग, इलेक्शन कमीशन। ठीक है, चुनाव आयोग, इलेक्शन कमीशन। चलो, ब्रिटिश संसद के किस अधिनियम ने ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्तियों को ब्रिटिश क्राउन को हस्तांतरित कर दिया? जल्दी बताओ जरा। चलो, ब्रिटिश संसद के किस अधिनियम ने ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्तियों को ब्रिटिश क्राउन को हस्तांतरित कर दिया? जल्दी बताओ, कौन सा ऐसा अधिनियम था? सब लोग जानते हैं इसके बारे में, तो कोई डाउट ही नहीं है। डाउट होगा भी कैसे, डाउट होना चाहिए भी नहीं है। चलो।
क्या बात है, थोड़ा बड़ा। हम्म, हाँ साथियों, SSC जीडी का पैरामिलिट्री बैच, SSC जीडी का पैरा मिलिट्री बैच आपके लिए लॉन्च किया गया है, ठीक है। इसमें आपको जीडी ट्वेंटी लिखने पर बीस परसेंट का लेस मिलेगा, ठीक है। इसमें आपको एक्सपर्ट फैकल्टीज मिलेंगी। उसके अलावा आपको जो क्लासेस में करवाया जाएगा उन सब चीजों के पीडीएफ मिलेंगे, ठीक है। ये सब चीजें आपको पैरामिलिट्री बैच में प्रोवाइड की जाएंगी। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको एग्जामपुर की ऐप पर जाना है। एग्जामपुर की ऐप पर जाकर इस कोर्स को आप खरीद सकते हो। इसके लिए आपको प्ले स्टोर में जाना होगा, ठीक है। तो काफी मतलब अभी समय आप लोगों के पास है, ठीक है, काफी समय अभी आप लोगों के पास है, तो इसका जितना ज्यादा बेनिफिट ले सकते हो ना उतना बेनिफिट आप लोग ले लीजिए, ठीक है। चलिए चलते हैं हमारे अगले प्रश्न के ऊपर। साथियों प्रश्न क्या है, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन, इसमें बहुत सारे चेंजेस हुए, भारत के पॉलिटिकल स्ट्रक्चर में भी बहुत सारे चेंजेस हुए। चलिए अगला प्रश्न क्या है, छत्तीसगढ़ के कोरबा में स्थित है चैतुरगढ़ किला, एक प्रसिद्ध और अद्वितीय मंदिर का घर है, वह मंदिर कौन सा है? जल्दी बताओ, चलो जल्दी बताओ कि वो मंदिर कौन सा है। सामिक बॉस, क्लास खत्म होने दो, तुम्हें पीडीएफ मिल जाएगा। SSC exams by Exampur Telegram channel पर मेरा वादा है, क्लास खत्म होने दो तो पीडीएफ पीडीएफ मिल जाएगा, डोंट वरी। जब हम हैं तो क्या गम है, डोंट वरी, नो प्रॉब्लम। देखो इसका आंसर क्या बनता है, महिषासुर मंदिर मार्ग, ठीक है, महिषासुर मंदिर मार्ग टेम्पल। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर, वो क्या है। निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार खिलाड़ियों को, निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार खिलाड़ियों को life time achievement in sports, life time achievement in sports पुरस्कार देता है? जल्दी बताओ जरा। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा award life time achievements in sports पुरस्कार देता है? द्रोणाचार्य अवार्ड, ध्यानचंद पुरस्कार, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड या अर्जुना अवार्ड? जल्दी बताओ जरा। चलो।
इसका आंसर क्या बनता है? ध्यानचंद्र अवार्ड, ठीक है, ध्यानचंद्र अवार्ड। चलिए अगला प्रश्न पर चलते हैं। भारत श्रीलंका द्वारा अलग किया गया किसे? जल्दी बताओ, भारत और श्रीलंका को कौन अलग करने का काम करता है? ये भारत है, श्रीलंका है, इन्हें अलग करने का काम कौन करता है? जल्दी बताओ जरा। चलो आप सबके कमेंट्स में देख रहा हूं, आप सब लोग बताइए कि इन्हें अलग करने का काम कौन करता है। चलो इसका आंसर क्या बनता है? पाल्क स्ट्रेट ए इसका आंसर है, पाल्क स्ट्रेट ए, ठीक है, इसका क्या बनता है? आंसर बनता है। चलो अगला क्या है आंसर इसका? कॉपर सल्फेट का रंग कौन सा है? कॉपर सल्फेट का रंग कौन सा है? जल्दी बताओ जरा। चलो कॉपर सल्फेट का रंग कौन सा है? जल्दी बताइए। चलिए कॉपर सल्फेट का रंग क्या है? ब्लू है, ठीक है, नीला रंग है कॉपर सल्फेट का। चलिए निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है? निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है? जल्दी बताओ जरा। चलो कृष्णा, सतलुज, तापी, नर्मदा। कृष्णा, सतलुज, तापी, नर्मदा, कौन सी नदी गिरती है? जल्दी बताओ जरा। चलो देखो, सतलज नदी अरब सागर में गिरती है, तापी नदी अरब सागर में गिरती है, नर्मदा नदी अरब सागर में गिरती है, ठीक है। कृष्णा नदी कहां मिलती है? बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कहां पर गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। प्रायद्वीपीय भारत की तीन प्रमुख नदियों में से यह दूसरी नदी है। इसका उदय महाबालेश्वर में होता है। इसका उदय महाबालेश्वर में होता है, ठीक है। चलो निम्नलिखित में से कौन एक संघीय देश नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक संघीय देश नहीं है? कनाडा, ब्राजील, चीन, ऑस्ट्रेलिया। कनाडा, ब्राजील, चीन या ऑस्ट्रेलिया? जल्दी बताओ जरा, कौन सा देश संघीय देश नहीं है? चलिए बताइए।
देखो संघीय देश कनाडा से तो हमने लिया है, तो ये चीन इसका आंसर बनता है। भाई साहब इसके सेंटर के पास, जो इसकी सेंटर गवर्नमेंट होती है उसके पास बहुत ज्यादा पावर्स होती हैं। चलो अगला प्रश्न क्या है? Forming of association in India, forming of association in India, जल्दी बताओ। चलो भारत में एसोसिएशन का गठन, forming of association in India, मौलिक अधिकार, कानूनी अधिकार, प्राकृतिक अधिकार या संवैधानिक अधिकार, जल्दी बताओ जरा। मौलिक अधिकार, ठीक है, क्या इसका आंसर बनता है? देखो एसोसिएशन, हमारा एक आर्टिकल है, आर्टिकल नंबर 19, उसके अंदर हमें आजादी दी गई है, या कह लीजिए आजादी दी गई है, या स्वतंत्रता, या क्या दी गई है, स्वतंत्रता, आजादी या स्वतंत्रता दी गई है इन चीजों की, ठीक है। चलो चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर। Archaeological site of Kodihawa, archaeological site of Kodihawa कहां पर है? आर्कियोलॉजिकल साइट ऑफ कोदिहवा कहां पर है? उत्तर प्रदेश में, ठीक है। ये कहां पर है आर्कियोलॉजिकल साइट ऑफ कोदिहवा? ये पुरातात्विक स्थल बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। चलिए, बेस सोर्स आर करेक्ट, बताओ ये बेस लिखे हैं, उनके साथ उनके क्या लिखे हैं, सोर्सेज लिखे हैं। जल्दी बताओ जरा कौन से सोर्सेज करेक्ट हैं। साथियों एसएससी जीडी का पैरामिलिट्री बैच, ठीक है, एसएससी जीडी का पैरामिलिट्री बैच लॉन्च किया गया है।
ये पैरामिलिट्री बैच एग्जामपुर की एप्लीकेशन द्वारा लॉन्च किया या जाए, गया जाएगा पांच सौ निन्यानवे रुपए में। आपको जी डी ट्वेंटी लिखने पर आए यहाँ पर आपको बीस परसेंट का लेस मिलेगा। मैं सच बताऊं, जब भी कोई बंदा तैयारी करने आता ना, उसके दिमाग में सवाल पता क्या होते हैं, अरे यार मैं उस शहर में जाऊंगा, इतने पैसे लगाकर बीस तीस हजार रुपये दूंगा, तैयारी कर लूंगा। ऐसा ही सोचते हैं सब। बता दो ऐसा नहीं सोचते हो, सभी के दिमाग में कुछ ऐसी बातें आती हैं। बात भी सही है बिल्कुल, लेकिन जब तुम्हें घर पे बैठ के पाँच सौ निन्यानवे रुपये और उसमें भी बीस परसेंट का लेस, उसमें भी आपको लाइव क्लास, ये नहीं है कि भाई साहब रिकॉर्डेड क्लास चिपका देंगे ना जी ना, लाइव क्लास, उसमें भी आपको डेली पीडीएफ नोट्स, उसमें भी आपको एक्सपर्ट फैकल्टी, उसमें भी आपको डाउट सेशन। तो बताओ क्या बुरा है मेरे भाई? कुछ बुरा नहीं है। पैरामिलिट्री बैच, ठीक है, बीस परसेंट की लेस के साथ। इसका कोड क्या है? जी डी ट्वेंटी, ठीक है। क्या इसका कोड है? जी डी ट्वेंटी। बहुत सारे लोग हो सकते हैं जो कहते हो कि भाई साहब अभी तो हम अभी तो हमारे छह महीने पड़े हैं तैयारी करने, मतलब एग्जाम देने को, ये पड़ा है वो पड़ा है, ये तुम्हारा बेनिफिट ही है। छह महीने पहले किसी चीज को तैयार हो जाओगे, कहाँ छह महीने बाद तैयार होगे, तो बेटर है कि कर लो, ठीक है। तो बेटर है कि चीजों को बेहतरीन तरीके से कर लो। जल्दी बताओ जरा इसका आंसर क्या बनता है? Ammonium hydroxide. Window cleaner, window शीशा, खिड़की हम साफ करते हैं ना, चू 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 करके साफ किया जाता है विंडो क्लीनर को, ठीक है। अमोनियम सोल्यूशन, ठीक है। ये होता क्या इसका केमिकल फॉर्मूला? N H four O H, ठीक है, एन एच फोर ओ एच। अगला प्रश्न क्या है? लोहे को जंग लगने से बचाने के लिए उस पर जिंक की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जल्दी बताओ जरा, जिंक की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? साथियों सभी लोग मिलकर एक बार क्लास को शेयर कर दो। चलो सभी लोग मिलकर एक बार क्लास को शेयर कर देंगे। चलिए सभी लोग मिलकर एक बार क्लास को शेयर कर देंगे। जल्दी बताओ उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं?
देखो इसका आंसर आप लोग बताते हो फिर मैं बिल्कुल सही, गैल्वेनाइजेशन। क्या इसका आंसर बनता है? गैल्वेनाइजेशन इसका आंसर बनता है, ठीक है। ये गैल्वेनाइजेशन, ये गैल्वेनाइजेशन होता क्या है मैं समझाता हूं। ये गैल्वेनाइजेशन होता क्या है, ठीक है, समझो। एक तो आयरन होता है, लोहा, या फिर होती है स्टील, ठीक है। इस आयरन या स्टील को बचाना तो बहुत जरूरी है, जंग ना लगे, ये चीजें, जंग लगना सबसे बड़ी खतरनाक चीज है। आपने एक लाख रुपए लेकर कोई लोहे की चीज खरीदी है, जंग लग गया, एक लाख रुपया वेस्ट। उसको बचाने के लिए क्या किया जाता है, वहां पर एक प्रोटेक्टिव कोटिंग की जाती है। कोटिंग क्या होती है, समझ लो तुम अपने घर अपने बाजू में तेल लगाते हो, उसी प्रकार से कोटिंग का काम करता है, उसके ऊपर लगा दी जाती है एक लेयर, ठीक है। वो एक प्रोटेक्टिव लेयर का काम करती है। क्या करती है वो? एक प्रोटेक्टिव लेयर का काम करती है कोटिंग, ठीक है। ये बात आप याद रखना। चलो ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है इसके बारे में जो मैं आपको बताना चाहता था, ठीक है। साथियों मैं आपको एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं। जैसे कि इस वक्त आप SSC exams by Exampur Telegram channel पर हैं। SSC exams by Exampur Telegram channel से हटके एग्जामपुर के बहुत सारे चैनल हैं, जैसे कि एग्जामपुर का मेन चैनल, उसके अलावा एग्जामपुर के दूसरे कई चैनल हैं, जैसे कि टीचिंग का है, टेक का है, डिफेंस के लिए है। उसके अलावा स्टेट्स के भी कई सारे चैनल हैं, जैसे कि राजस्थली हो गया, हरियाणा, या फिर दूसरे सारे एग्जाम हो गए, ठीक है। तो आप सब लोग जितना इन चीज़ों का बेनिफिट ले सकते हो लीजिए, ठीक है। आप वहां पर जाकर विजिट कर सकते हैं। और जितने भी लोग इन चैनल्स पर आते हैं ना, वो भी मतलब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और हो सके तो बेल आइकन भी दबा लें, ठीक है। और जितने भी लोग इस वक्त लाइव है, एक बार लाइक तो कर ही सकते हो, कि ये भी नहीं है लाइक नहीं कर सकते, लाइक तो कम से कम कर ही सकते हो ना। तो चलो सर ठीक है साथियों, फिर आपके क्वेश्चंस का तो अंत हो गया है, इसी के साथ क्लास के भी एंड करते हैं। आपका पीडीएफ डलवा दूंगा क्लास बंद होने के बाद, ठीक है। तो ओके फ्रेंड्स, बाय बाय।
हिंद साथियों, SSC जीडी के लिए 25,000 से ज्यादा की भर्ती निकल चुकी है। आपके पास मौका है सैनिक बनने का। सैनिक बनकर आप अपने देश, अपने माँ-बाप, गांव, गली मोहल्ले, कस्बे का नाम रोशन कर सकते हैं। आपको जरूरत है मेहनत करने की। हमारी एक्सपीरियंस फैकल्टी आपको मिलेगी पैरामिलिट्री बैच में।
आपके सपनों को साकार करने के लिए, जी तोड़ मेहनत करने के लिए आपके लिए रास्ता बनाएगी। तो आज ही डाउनलोड करें एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप और साथ ही साथ दिए गए नंबर पर संपर्क करें अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो। धन्यवाद।